नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का layer 3 Education में। और आज के इस वीडियो में आपका Ratio and Proportion का पार्ट 4 है। कौन सा वाला? पार्ट 4, यानी कि इससे पहले 3 पार्ट हो चुके हैं जिसमें हमने बहुत सारी टाइप डिस्कस की। आज की टाइप नंबर है 5 सिक्के पर आधारित प्रश्न। देखिए इस प्रकार के प्रश्न आपने आपके एग्जाम में देखे होंगे। हमने अभी तक पार्ट 3 कर लिया है, यानी कि 3 पार्ट कर लिए हैं Ratio Proportion के। आज चौथे नंबर का पार्ट है, है ना। इससे पहले हमने एक चैप्टर भी किया है एवरेज, जो आप सभी ने देखा होगा, उसमें 5 पार्ट है, 110 क्वेश्चन उसमें करवाए हैं एवरेज वाले चैप्टर में। चलिए देख लेते हैं इसमें कौन-कौन से चैप्टर में आपने कौन-कौन से टाइप कर लिए और कौन-कौन से करना अभी बाकी है। मैं आपको एक मिनट इत्तला कर दूं, ये आपका MPSI के लिए चल रहा है Ratio and Proportion, जिसमें हमने ये ये टाइप कर ली है। आप सभी को पता होगा, साधारण प्रश्न कर लिया है, जोड़ घटाव पर आधारित प्रश्न, संख्याओं पर आधारित प्रश्न और अनुपाती विभाजन पर आधारित प्रश्न। तो ये 4 टाइप हमने 3 पार्ट में कंप्लीट कर ली है और आज आपका फोर्थ पार्ट है, यानी कि इस फोर्थ पार्ट में सिक्के पर आधारित प्रश्न आपकी बहुत सारी एग्जामों में पूछे जाते हैं। MPSI के अलावा बहुत सारे एग्जामों में Ratio Proportion से क्वेश्चन आते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का टाइप, टाइप नंबर 5। देखते हैं टाइप नंबर 5 में कितने क्वेश्चन हैं और वन बाय वन उनको करने की कोशिश करते हैं। चलिए देखिएगा, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने रखता हूं, एक मिनट रुकिएगा, है ना। ये 40 यहाँ था, है ना। कल हमने 60 क्वेश्चन के समथिंग कर लिए थे। कितने कर लिए थे? 60 क्वेश्चन। ये यहाँ पर कल लास्ट किया था ये वाला, और आज हम करने वाले हैं सिक्के पर आधारित प्रश्न। चलिए पहले प्रश्न के साथ शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर ये रहा, देखिएगा। किसी बक्से में, कोई बक्सा है, उसमें 180 रुपए हैं। ध्यान दीजिएगा, इसमें सबसे पहले एक राशि दी हुई होती है। इस सिक्के में भी दो टाइप है। कितने टाइप है? दो टाइप है आपके, है ना। ध्यान रखिएगा, फर्स्ट टाइप अभी कर रहे हैं, सेकंड टाइप इसी वीडियो में हम करेंगे। चलिए देखिएगा, 180 रुपये हैं और एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्कों के रूप में, यानी कि एक रुपया है उसमें पचास पैसे हैं और पच्चीस पैसे के रूप में है, और जिनका अनुपात 2 3 4, यानी कि एक रुपये के 2 सिक्के, 50 पैसे के 3 सिक्के और 25 पैसे के 4 सिक्के, इस प्रकार से अनुपात है। तो बताइए कि 50 पैसे वाले सिक्कों की संख्या कितनी है। आपको बताना है 50 पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है। चलिए देखते हैं कैसे करना है। इसको करने का तरीका मैं आप लोगों को बताता हूँ। सबसे पहले मेरा जो तरीका है, मेरा ये तरीका है कि आपको सबसे पहले तो राशि लिख देना है, कितने रुपए है उसको लिख देना है। यहाँ 180 रुपये यहाँ लिख दिए, ठीक है। अब आप देखिए कि एक रुपये, एक रुपया है, ठीक है, है ना, 50 पैसे हैं और 25 पैसे हैं। मुझे आप बताइए ये 50 पैसे है, ये 25 पैसे है, तो अगर इस एक रुपये को कन्वर्ट करना हो पैसे में तो कितना हो जाएगा? तो आप एक रुपये को लिख सकते हैं 100 पैसे। कितने लिख सकते हैं? 100 पैसे। ध्यान दीजिएगा, इस एक रुपये को 100 पैसे करना है। अब इनका जो अनुपात है वो जस्ट इनके नीचे लिखेंगे। इसका अनुपात 2 है, यहाँ इंटू करेंगे। इसका अनुपात 3 है, यहाँ इंटू करेंगे, और इसका अनुपात कितना है? 4 है, तो यहाँ इंटू करेंगे। और इंटू करने पर क्या प्राप्त होगा? तो 100 का डबल करते ही आपको मिल जाएगा 200, 50 का डबल करते ही 150 और 25 का डबल कर, 25 का 4 गुना करते ही आपको मिल जाएगा 100, है ना। 50 या 150, 25 चौक 100, ठीक है।
अब ये एक सौ अस्सी रुपये है। अब देखिए ये सारे पैसे हैं, दो सौ पैसे, एक सौ पचास पैसे, सौ पैसे, और ये आपका रुपए में है। तो अगर आपको इसको पैसे में करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको सौ में इंटू करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, सौ में इंटू करना पड़ेगा, यानी कि आप इसको लिख सकते हैं ये अब पैसे हो गए हैं, कितने, अट्ठारह हज़ार पैसे हो गए हैं। कितने, अट्ठारह हज़ार। अब इस पैसे के नीचे ये सारे पैसे रख सकता हूँ मैं, तो दो सौ और डेढ़ सौ और ये कितना हो रहा है, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ और चार सौ और साढ़े चार सौ हो रहा है, यानी कि इसके नीचे आ जाएगा साढ़े चार सौ। अब आपसे पूछा क्या है, अब आपसे पूछा है पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या, तो पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या कितनी है, तीन है, तो यहाँ इंटू आप कर देंगे तीन का, तो इससे बड़ा आसान काम हो जाएगा। आप देखिए कि यहाँ तीन से आप काटेंगे तो तीन एकम तीन है ना, तीनों पाँच पंद्रह और डेढ़ सौ, और एक जीरो से आप काटते हैं एक जीरो और पंद्रह से अगर काटेंगे पंद्रह एकम पंद्रह, तीन बचा, पंद्रह दूना तीस और एक सौ बीस, यानी कि पचास पैसे के सिक्के कितने हो जाएंगे, एक सौ बीस सिक्के हो जाएंगे। तो ध्यान दीजिएगा तीन स्टेप में आपका क्वेश्चन होता है। कितनी स्टेप में, तीन स्टेप में। मैं एक बार और बता देता हूँ, तीन स्टेप में क्वेश्चन होगा। फर्स्ट स्टेप आपको कुछ नहीं करना है, एक सौ अस्सी रुपये है, यहाँ रुपये लिख देना है, और उनको अगर ये पैसे में है तो पैसे में कन्वर्ट करके लिख देना है। अब सेकंड स्टेप ये है कि आपको इन सबको लिखना है, एक रुपये, पचास पैसे और पच्चीस पैसे, और उसके बाद इनका जो अनुपात है वो भी लिख देना है, और इनका इंटू करके तीसरी स्टेप में क्या करना है, ये सारे जोड़ के इसके नीचे लिखना है और जो पूछा है उसका इंटू कर देना है। तो आपको अभी समझ में आ गया होगा, नहीं भी आया होगा तो अपन ऐसे भी बीस क्वेश्चन बीस क्वेश्चन करने वाले हैं, तो निश्चित तौर पर समझ में आ जाने वाले हैं। आज ये आपकी टाइप जो है आज कंप्लीट होकर रहेगी। अब शुरू करते हैं, अगला क्वेश्चन आप लोगों को करना है। अब ये जो क्वेश्चन है सेकंड वाला, ये आप लोग करिए। लिखा हुआ है कि किसी थैले में नब्बे रुपए की राशि, नब्बे रुपए है, ठीक है साहब, पचास पैसे, पच्चीस पैसे, दस पैसे। अब इसमें एक रुपया तो है नहीं जिसको सौ पैसे करूं, सारे पैसे में है, कोई दिक्कत ही नहीं है। जिनका अनुपात दो तीन पाँच है, इनका जो रेशो है वो दो तीन पाँच है, तो थैले में पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है। चलिए आपको कर लेना है ये क्वेश्चन को, करिए फटाफट से, कैसे करेंगे है ना, ईमानदारी से जो क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ वो आप स्वयं अगर करते हैं तो निश्चित तौर पर अगर ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आते हैं तो निश्चित तौर पर आपसे बन जाएंगे। चलिए हम करने की कोशिश करते हैं। देखिए आप लोगों ने किया होगा, आप लोगों ने नब्बे रखा होगा यहाँ, ठीक है साहब। मैंने बोला कि ये सारे पैसे में हैं तो आपने सौ का इंटू कर लिया होगा, यानी कि नौ हज़ार कर लिए होंगे, ठीक है। अब दूसरी स्टेप ये थी कि सबको यहाँ लिखना था, पचास पैसे है ना, पच्चीस पैसे और दस पैसे, सबको लिखा, ठीक है साहब। अब Ratio लिखना था इनके नीचे, तो इसका Ratio दो, इसका Ratio तीन और इसका Ratio पाँच, ये यहाँ से लिखा मैंने। अब आपका इंटू करेंगे तो पचास का डबल सौ, पच्चीस का डबल तिया पिचहत्तर और दस का इंटू पाँच पचास। तो आप देखेंगे कितना आ रहा है, तो ये हो रहा है सारा आपका दो सौ पच्चीस। कितना हो रहा है, दो सौ पच्चीस, सौ और पचास डेढ़ सौ, डेढ़ सौ और पिचहत्तर कितना, डेढ़ सौ पचास जोड़ेंगे दो सौ, दो सौ पच्चीस, ठीक है। अब ये आ गया। इंटू किसका करना है, आपसे बोला है कि पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या। अब पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या आप निकालेंगे तो देखिए ये यहाँ पर आ रही है, है ना।
नहीं नहीं नहीं, ये यहाँ पर आ रही है पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या, तो ये यहाँ बीच में है, तो इंटू क्या कर देंगे आप, तीन का इंटू कर देंगे। तो इससे काटने की कोशिश करेंगे, कैसे करेंगे, तो आपसे कट जाएगा, पच्चीस से करेंगे पच्चीस नमे दो सौ पच्चीस और पच्चीस एकम पच्चीस पच्चीस पिचहत्तर, पंद्रह बचा है ना, तो पच्चीस छंग डेढ़ सौ और आपका बच जाएगा जीरो, है ना, ठीक है। अब नौ से करेंगे नौ चौक छत्तीस, चालीस और चालीस तिया कितना हो जाएगा एक सौ बीस, यानी कि आपसे अगर पूछा है कि पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी तो वो हो जाएगी आपकी एक सौ बीस। तो समझ में आ रहा है इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे करना है। तो आपकी थ्री स्टेप प्रोसेस है, कुछ नहीं करना है, रुपए इधर लिख दिए, इनका रेशो यहाँ लिख दिया, इंटू करा, ये करा, और ये आपका इसके नीचे रखना है और जो पूछे वो सामने रखना है। तो बेहतरीन क्वेश्चन है, धीरे धीरे आप सब बनने लग जाएंगे। देखिए ये सेकंड क्वेश्चन हुआ आपसे, आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन आप लोग करके बताइए मुझे फटाफट से, तो पता चलेगा हाँ आप बात बन रही है कुछ। चलो ये वाला क्वेश्चन करो जरा। अब थोड़ा सा पॉइंट में आ गया है, कुछ भी आ जाए आपको टेंशन नहीं लेना है। देखिए एक लड़के के पास पचास पैसे, पच्चीस पैसे और दस पैसे के कुछ सिक्के एक दो तीन के अनुपात में हैं। यदि सिक्कों की कुल राशि छः पॉइंट पचास यानी कि साढ़े छः रुपये है तो दस पैसे वाले सिक्कों की संख्या कितनी होगी? ईमानदारी से फटाफट से इसका आंसर जितनी जल्दी हो सके मुझे फटाफट से दे दो तो, ताकि मुझे पता चलेगा हाँ भाई आ रहा है मज़ा। ठीक है, वीडियो अच्छा लग रहा है लाइक शेयर कर देना है, है ना, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो इसको। ठीक है, अभी मैं बताता हूँ इसको कैसे करना है। थ्री स्टेप प्रोसेस थी। ये जो रुपए हैं, इस रुपए को पैसे में कन्वर्ट करेंगे तो सौ का इंटू करेंगे तो ये पॉइंट हट जाएगा, तो यहाँ छह सौ पचास पैसे आ जाएंगे। देखो छः रुपए के छह सौ पैसे और पचास पैसे के पचास पैसे, छह सौ पचास पैसे हो गए। ठीक है, सारे पैसे में हो गए। अब ये लिखना था हमको, पचास पैसे लिखा, पच्चीस पैसे और दस पैसे, इनका जो अनुपात है वो नीचे लिखना था। तो अनुपात कितना वन टू थ्री है, तो यहाँ लिखा वन, यहाँ लिखा टू और यहाँ लिखा थ्री। और मैंने बताया था कि इनको क्या करना है, सभी को गुणा कर देना है। <clears throat> तो गुणा किया, पचास एकम पचास, पच्चीस दूना पचास और दस दिया तीस। तो ये सब जोड़कर कितना आ रहा है, तो आपने देखा पचास पचास सौ और एक सौ तीस, तो यहाँ आ जाएगा नीचे एक सौ तीस। अब आपसे बोला था मैंने कि जो बराबर है वो नीचे आ गया, अब जो पूछा है वो इंटू करना है। क्या पूछा है, दस पैसे के सिक्कों की संख्या। तो दस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आ रही है, तीन आ रही है, तो इंटू कर देंगे तीन का। तो यहाँ एक जीरो से एक जीरो, तेरह का पहाड़ अगर भगवान दया से आता हो तो तेरह पंचे पैंसठ होता है, है ना, और पाँच दिया पंद्रह, यानी कि कितने सिक्के हैं आपके, तो पंद्रह सिक्के, यानी कि आंसर नंबर ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ईमानदारी से आपने कर लिया, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर देखते हैं। अब ईमानदारी से आप लोगों को करना है ये क्वेश्चन, आप फटाफट से करके बताइए मुझे। इसमें थोड़ा सा रेशो बनाना पड़ेगा क्योंकि अभी आपने रेशो जमाया था आपने, अभी जिन लोगों ने अनुपाती विभाजन और वो सारे चैप्टर देखे हैं, मतलब इसके सारे पार्ट, पार्ट तीन पहले हो चुके हैं, ये चौथा पार्ट है, तो जिस जिनने नहीं देखा वो जाकर देख सकते हैं यार, है ना। MPSI दो हज़ार बीस करके आपकी MPSI दो हज़ार बीस में MATHS BY VINOD SIR है ना, मेरे नाम से एक playlist बना रखी है सर ने, उसमें आप जाकर चेक कर सकते हैं, सारे पार्ट मिल जाएंगे इसके। तीन पार्ट पहले हो चुके हैं, अब दो पार्ट और होंगे तो पांच पार्ट में आपका पूरा रेशियो कवर हो जाएगा, हंड्रेड प्लस क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करते हैं। अब आपका जो प्रोसेस था वो प्रोसेस हम फॉलो करेंगे, बड़ा आसान है। क्या करना है, छप्पन रुपये हैं तो ईमानदारी से मैंने यहाँ पैसे आ रहे हैं इसलिए मैंने छप्पन को डायरेक्ट छप्पन सौ ही लिख दिया, ठीक है साहब। अब वो बोल रहा है कि एक रुपये है, पचास पैसे है और पच्चीस पैसे, तो एक रुपये को तो मैं लिख दूंगा सौ पैसे, ठीक है, यहाँ तक मामला क्लियर। अब यहाँ रेशो बनाना है मुझे, क्या रेशो बनाना है कि <clears throat> उनमें पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या, पचास पैसे वाले जो सिक्के हैं इनकी संख्या पच्चीस की दुगनी है, पच्चीस की दुगनी है और एक रुपये वाले सिक्के की संख्या की चौगुनी है। किसकी संख्या? पचास पैसे वाले सिक्के। ध्यान से देखना, यहाँ पढ़ने की कोशिश करना, यहाँ से क्या पढ़ोगे, पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या पच्चीस वाले से तो दुगनी है, ठीक है, और एक रुपये वाले सिक्के से चौगुनी है। यानी कि एक रुपये के सिक्के अगर मैं एक मानता हूँ तो पचास पैसे के इससे चार गुने मतलब कितने सिक्के हो जाएंगे, चार। और पचास पैसे के सिक्कों की जो संख्या है यानी कि ये जो चार है ये पच्चीस पैसे के सिक्के से दुगनी है, तो पच्चीस पैसे के सिक्के कितने हो जाएंगे, दो, तो इससे दुगनी भी हो गई। और एक रुपये वाले से चार गुनी है तो एक रुपये वाले से चार गुनी मतलब एक चार हो गया। तो रेशो जो बना आपका वन फोर टू रेशो बन गया। देखिए कुछ नहीं था, ऐसे क्वेश्चन हमने पार्ट ऊपर किए हैं, बहुत सारे तीन चार क्वेश्चन किए हैं रेशो बनाने से संबंधित। मैंने बताया था आपको सी से बनाना है इस प्रकार से, है ना, वो सिखा रखा है, है ना, जिनने नहीं देखा वो जाकर चेक कर सकते हैं, काफ़ी शानदार क्वेश्चन है। चलिए अब यहाँ तक आ चुके हैं हम, अब तो कोई बड़ी बात नहीं है, अब आसानी से आप लोग कर लेंगे। क्या करेंगे आप, इंटू करेंगे तो सौ एकम सौ है ना, पचास चौक कितना होता है दो सौ, पाँच चौक बीस है ना, और पच्चीस दूना पचास। तो आपका जो टोटल आ रहा है वो आ रहा है, आपने देखा इंटू नहीं करना है, प्लस करना है, तो सौ और दो सौ तीन सौ, तीन सौ पचास, तो इसके नीचे लिख देंगे तीन सौ पचास। अब जो गुणा करना है वो क्या करना है, जो पूछा है आपसे, क्या पूछा है, तो क्वेश्चन के आखिरी में चलता हूँ तो उसने लिखा कि पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या मेरा रेशियो क्या आ रहा था, तो मेरा रेशियो आ रहा था चार, तो मैंने यहाँ इंटू कर दिया चार का, या फिर यहाँ इंटू कर दो, उधर जगह नहीं है यहाँ कर दो, कोई दिक्कत नहीं। अब पैंतीस और छप्पन जो है आपके ऐसे हैं कि सात का पहाड़ा अगर याद हो भगवान दया से तो सातों पाँच जो पैंतीस यानी कि पचास, और सात ही आठ ही छप्पन यानी कि आठ और दो जीरो, और आपका पाँच से करोगे तो जीरो है ना, और पाँच से करोगे तो अस्सी कितनी बार में, सोलह बार में, सोलह पंच अस्सी, और सोलह चौक कितना होता है चौंसठ, यानी कि आपके पचास पैसे के सिक्के कितने हो जाएंगे, तो वो हो जाएंगे आपके सिक्सटी फोर। तो बड़ा ही शानदार क्वेश्चन था, है ना, एग्जाम में आने जैसे क्वेश्चन है यार, सारे व्यवस्थित है, एक नंबर क्वेश्चन है।
तो आपको इतना सा करना है कि इसको लाइक कर देना है और हो सके तो एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा, मेरे को थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, बाकी और तो कुछ नहीं है, है ना। कमेंट करने से क्या है कि आप, मेरे को लगता है कि हाँ मेरे दोस्त हैं कुछ ऐसे जिनको ज़रूरत है कि हाँ सर ऐसा पढ़ाओ तो ठीक रहेगा, तो मुझे पता चलना चाहिए कि हाँ किसी को लग रहा है कि हाँ ठीक है ना। चलो तो बता देना मुझे कैसा लग रहा है, और कोई इम्प्रूवमेंट भी हो तो बता देना यार, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 65 देखते हैं यार। चलो करने की कोशिश करना सभी मित्र, मुझे बताना कि कैसे करेंगे इसको और क्या इसका आंसर होगा। लिखा हुआ है कि आपका एक रुपये पचास पैसे और दस पैसे के सिक्के के रूप में छः नौ दस के अनुपात में है, तो चौंतीस पॉइंट पाँच रुपये हैं, कोई दिक्कत नहीं, साढ़े चौंतीस रुपये हैं, तो आपके कितने पैसे हो जाएंगे आप ब-, ब-, कर ही लेंगे। और दस पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो, तीस, तीन सौ दस, इनमें से कोई नहीं, बताइए फटाफट से। चलिए वही क्वेश्चन है अपना, बड़ा आसान है। आगे की जो टाइप आएगी उसमें टाइप टू भी होगा आपका, तो आखिरी तक देखिएगा, है ना। उसमें टाइप टू भी है सिक्कों का। इसमें क्या है कि जैसे यहाँ रुपए दे रहा है ना, इसमें जैसे यहाँ रुपए दे रखे हैं, तो वहाँ वो डायरेक्ट सिक्कों की संख्या देगा कि एक सौ अस्सी सिक्के हैं, तो बताओ पचास पैसे वाले के कितने हैं, तो वो भी हम करेंगे, है ना, टेंशन मत लेना। ये दो टाइप है सिक्के में, मैंने देखा है। और आपके ये जो क्वेश्चन पूछता है ज़्यादातर एसएससी में पूछे जाते हैं। और आपकी मैंने व्यापम के भी पेपर देखे थे, जो आपके ग्रुप के फोर होते हैं ना, ग्रुप फोर ग्रुप टू के आपके वो होते हैं, आपने देखा हो कौन से मंडी इंस्पेक्टर और आपका, तो उसमें क्वेश्चन देखा था मैंने सिक्कों का, है ना। तो व्यापम में पूछा है, मतलब एसआई में भी पूछ सकता है। चलिए इसको करने की कोशिश करते हैं। देखिएगा आपका सबसे पहली जो प्रोसेस थी वो थी कि चौंतीस पॉइंट पाँच, साढ़े चौंतीस रुपये को, तो चौंतीस रुपये के चौंतीस सौ और पचास पैसे, यानी कि आपका चौंतीस सौ पचास पैसे टोटल हो रहे हैं। कितने हो रहे हैं? चौंतीस सौ पचास। ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं है। मैंने यहाँ लिखा एक रुपये पचास पैसे और दस पैसे। अब एक रुपये था तो मैंने ईमानदारी से यहाँ सौ कर लिया, पैसे में कर लिए सारे। और आपका जो रेशो था उस रेशो को क्या करना रहता है, इसके नीचे इंटू करना, इंटू छः इंटू नौ और इंटू दस। ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं। तो सौ का इंटू छः छः सौ, पाँच नौ पैंतालीस यानी कि साढ़े चार सौ, और दस इंटू सौ यानी कि सौ। तो सबको अगर जोड़ते हैं तो छः सौ और चार सौ एक हज़ार, एक हज़ार ग्यारह सौ, ग्यारह सौ पचास। तो इसका आ रहा है नीचे ग्यारह सौ पचास। तो सारा टोटल मिलके कितना हो गया, छः सौ चार सौ हज़ार और हज़ार ग्यारह सौ, ग्यारह सौ पचास। ठीक है, ग्यारह सौ पचास हो रहा है। अब इंटू क्या करना है, आपसे दस पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करें। तो दस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी हो जाएगी, तो आपका रेशो क्या था दस पे, तो दस था, तो आप यहाँ इंटू कर देंगे दस का। देखिए अब तो बड़ा आसान है, क्योंकि एक जीरो से काटा एक जीरो और एक सौ पंद्रह से डायरेक्ट मैंने उड़ाया कितनी बार में, तीन बार में। कैसे उड़ाया सर, सौ का तीन गुना कितना होता है, तो आप बोलोगे तीन सौ। पंद्रह का तीन गुना कितना होता है, पैंतालीस। तो सौ का तीन सौ, पंद्रह का पैंतालीस, तो एक सौ पंद्रह का तीन सौ पैंतालीस, तो ये हो गया तीन। और तीन का गुणा करना है दस में तो आपका आ जाएगा तीस, यानी कि कितने सिक्के हैं, तो तीस सिक्के हैं, यानी कि आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको समझ में आ रहा है कि इस टाइप के क्वेश्चन अगर आए तो इस तरीके से उनको डील करना है। चलिए अभी तो शुरुआत है आपकी, बिल्कुल पक्की इन पे पकड़ हो जाएगी।
अगला क्वेश्चन आप लोग करिए। लिखा हुआ है, अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है कि एक थैली में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, पाँच छः आठ के अनुपात में है। यदि कुल राशि दो सौ चालीस रुपये हो तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी? एक सौ चौवालीस होगी, एक सौ बानवे होगी, अड़तालीस होगी या एक सौ बीस होगी? तो मैं सभी के आंसर का इंतजार कर रहा हूँ, सभी लोग आंसर दीजिएगा। जो लोग देख रहे हैं अभी प्रीमियर चल रहा है इसमें देख रहे हैं, या जो लोग बाद में भी देख रहे हैं, तो ईमानदारी से कॉपी पेन लेकर इसको क्वेश्चन को करते जाना है और इसका आंसर लाते जाना है। जब आप करेंगे तो इससे फ़ायदा ये होगा कि आपकी एग्जाम में जब आएगा तो आपसे निश्चित तौर पे क्वेश्चन बन जाएगा। चलिए करने की कोशिश करते हैं। मेरा जो पहला स्टेप था वो ये था कि रुपए को यहाँ लिखना है, तो 240 मैंने यहाँ लिखे। और देखिए बात पैसे की हो रही है तो मैंने क्या किया, 240 रुपये को पैसे में कन्वर्ट किया तो दो जीरो लगा दी, ठीक है। बटे में जो लिखना है वो अभी रुकेंगे, कैसे लिखेंगे, एक रुपये, एक रुपया पचास पैसे और पच्चीस पैसे। तो आप सभी को पता है एक रुपये को मैं क्या लिख सकता हूँ, सौ पैसे लिख सकता हूँ, ठीक है। अब जो अनुपात है उसको नीचे लिखेंगे तो अनुपात इसका पाँच है, इसका छः है और इसका आठ है। और सभी को क्या करना रहता है तो आपको पता है सभी को इंटू करना है। तो सौ का पाँच गुना करेंगे तो आपका आ जाएगा पाँच सौ, कितना आ जाएगा पाँच सौ। और पचास छंग कितना या फिर पाँच छंग हो जाएगा तीस और एक जीरो यानी कि तीन सौ। पच्चीस आटे कितना है, पच्चीस चौक सौ होता है तो पच्चीस आटे दो सौ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दो सौ। तो ये तो बड़ा आसान हो गया। कैसे कि आपने देखा पाँच सौ, तीन सौ और दो सौ, तो ये तो मिला के हज़ार हो गया। कितना हो गया, हज़ार। तो आपके तीन जीरो से तो तीन जीरो खत्म ही हो गए। आपका इंटू किस में करना था, तो पचास पैसे के सिक-, पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है, तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या तो आठ है, तो यहाँ इंटू करना पड़ेगा आपको आठ का। तो चौबीस में आठ का गुणा करेंगे तो आठ चौक बत्तीस का दो, दो कहाँ दिख रहा है, तो ये यहाँ दिख रहा है, तो मैं पूरा सोलो भी नहीं करूँगा और डायरेक्ट आंसर लगा दूंगा वन नाइन्टी टू, इसका करेक्ट आंसर कर दूंगा। करके भी देख लेंगे, आठ चौक बत्तीस का दो सिला तीन, आठ दून सोलह और तीन उन्नीस, यानी कि एक सौ बानवे ही आ रहा है। तो आपके पच्चीस पैसे के सिक्के कितने हैं, वन नाइन्टी टू सिक्के हैं। किसके, पच्चीस पैसे के, है ना। इस प्रकार से आप चाहें तो ये सारे पैसे के सिक्के निकाल के इनमें इंटू करके भी आप लोग देख सकते हैं, तो आपको राशि दो सौ चालीस रुपये ही प्राप्त होगी, है ना। तो बड़ा ही लॉजिकल क्वेश्चन है, इस तरीके से इस क्वेश्चन को डील करना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं फटाफट से। देखिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है आपका। देखिएगा इस क्वेश्चन को करने की तरकीब भी आपकी वही है जो आपकी भी चलती आ रही है, बस यहाँ थोड़ा सतर्क रहिएगा। सतर्क रहने का मेरा मतलब है पहले आप लोग कर लीजिए, मैं फिर बता देता हूँ आपको। चलिए यहाँ लिखा हुआ है कि एक व्यक्ति के पास एक रुपये, पाँच रुपये और दस रुपये के नोटों के रूप में कुल धनराशि छह सौ चालीस रुपये है। सभी नोटों की संख्या समान है, कुल मिलाकर कितने नोट हैं। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर थोड़े से आपका लॉजिक चेंज हो गया है थोड़ा सा, है ना।
अब ध्यान दीजिएगा, देखिए अब मैं जो हमेशा करते आ रहा हूँ मैं वही करूँगा, क्यों मुझे वही आता है। क्या आता है कि छः सौ चालीस रुपये को लिखना है यहाँ, तो मैंने लिख दिया छः सौ चालीस ये यहाँ पर, ठीक है, ये काम हो गया। अब यहाँ निकले थे ऊपर नोट की संख्या, तो एक रुपये है, पाँच रुपये है और दस रुपये, तो सारे रुपए हैं। तो मैं इस छः सौ चालीस को पैसे में कन्वर्ट करूंगा क्या? नहीं करूंगा, क्योंकि ये भी रुपए में है, एक रुपया है, ये पाँच रुपये हैं और ये दस रुपये हैं, तो छः सौ चालीस को पैसे में कन्वर्ट नहीं करूंगा। अब इनका रेशियो क्या है? अब नोटों की संख्या समान है, ये हो गया रेशियो। अब रेशियो कैसे हुआ? सभी की संख्या समान है, मान लो कि सभी की वन वन और वन है, सभी की जो संख्या है वो एक एक रेशियो है, सभी का समान है, मतलब वन वन वन, तो ये वन फाइव और टेन ही आएगा। तो इसको जोड़कर लिखेंगे नीचे, तो दस पाँच पंद्रह, पंद्रह और एक सोलह, यानी कि नीचे लिख देंगे सोलह। आपसे क्या पूछा? कुल मिलाकर कितने नोट है, तो कुल मिलाकर वन टू थ्री, तो यहाँ पे इंटू होगा थ्री का। तो ये आपकी ध्यान देने योग्य बात थी कि इसको कैसे करना है। तो अब सोलह से करेंगे सोलह चौक चौंसठ और चालीस दिया कितना होता है, तो एक सौ बीस। तो कुल मिलाकर नोट कितने हैं? एक सौ बीस। और अगर पाँच रुपए के पूछे तो कितने हो जाएंगे? तीस तीस नोट सब, ए, चालीस चालीस नोट सभी के हो जाएंगे। तो आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। तो आपको समझ में आ रहे हैं कि आपके सिक्कों वाले जो प्रश्न हैं कितने आसान हैं, है ना, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है यार। बस एक बार क्या होता है, देखिए अपने इधर क्या होता है कि जो लोग बुक प्रीफर करते हैं, जैसे कि अपने इधर चलती है, जैसे आर एस अग्रवाल है, कोई सी भी बुक है, तो लोग क्या करते हैं कि उस बुक में, जैसे महावीर की हो गई, कोई सी भी बुक है, तो लोग क्या करते हैं उस बुक में से क्वेश्चन करना स्टार्ट करते हैं। जैसे चैप्टर उठा लेंगे सबसे पहला कि रेशो चैप्टर उठाया भैया, तो एक क्वेश्चन किया, दूसरा किया, तीसरा किया, चौथा किया, तो यूं करते करते जैसे पांचवें सातवें क्वेश्चन पे पहुंचे तो क्या होता है कि एक टाइप का एक क्वेश्चन मिलता है। मान लो ये क्वेश्चन मिल गया आपको वहाँ पे, अब होगा क्या कि ये क्वेश्चन आपने मान लो कर भी लिया और नहीं हुआ तो आपने पीछे देख के करा, पर अगला ऐसा क्वेश्चन मिला क्या आपको? नहीं मिला, आपको नहीं मिलेगा ऐसा क्वेश्चन। तो एक टाइप के इतने क्वेश्चन मिलते नहीं है। तो जब तक एक टाइप के आप दस क्वेश्चन नहीं करते हो तो आपका दिमाग में वो बैठता नहीं है, क्योंकि इतने हाई फाई तो अपना दिमाग है नहीं कि एक टाइप का एक क्वेश्चन कर लिया और वो एक साल बाद परीक्षा में आए तो हम उसको कर लेंगे। इतने होशियार होते तो अभी तक वीडियो नहीं देख रहे होते, है ना, ठीक है। तो आपको एक टाइप के दस क्वेश्चन कर लेना है, तो उससे क्या होगा, उससे यही होगा, जैसे कि आपका मैंने आपका औसत वाला चैप्टर करवाया, तो आप सभी को याद होगा औसत वाले चैप्टर में मैंने ग्यारह टाइप करवाई थी। कितनी करवाई? ग्यारह टाइप, जो आपकी इस playlist में है। जिन लोगों ने नहीं देखा है मैं उनसे बोलूँगा कि औसत वाला चैप्टर देख लो, आपकी ज़िंदगी में काम आएगा, है ना। तो उसमें ग्यारह टाइप करवाई थी, तो ग्यारह ही टाइप के कम से कम दस दस पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन करवाए थे मैंने, तभी जाके एक सौ दस ऊपर क्वेश्चन किए थे हमने औसत के। तो आपको उस टाइप के दस क्वेश्चन करने पर होता क्या है कि आपको वो चीज़ आने लग जाती है, है ना। तो यही होता है। जैसे कि अभी ये आपके सिक्के वाले क्वेश्चन है, तो अब जैसे ये अगला क्वेश्चन है, है ना, तो अब ये अगला क्वेश्चन आप लोगों को आने लग जाएगा, आप तुरंत कर लेंगे। जैसे कि एक थैले में <clears throat> 121 मूल्य के सिक्के एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के रूप में है, एक दो तीन के अनुपात में है। प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की ज्ञात करनी है, यानी कि तीनों आपके जो तीनों हैं उनके तीनों कितने कितने सिक्के होंगे ये आपको बताना है। तो चलिए करने की कोशिश करिए फटाफट से और बताइए कि तीनों प्रकार के सिक्कों की संख्या क्रमशः क्या है। चलिए करने की कोशिश करते हैं, देखिए बड़ा आसान है, है ना।
चलिए इसको करने की कोशिश करते हैं, देखिएगा मैं बताता हूँ आपको।
देखिए कैसे करना है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ एक सौ इक्कीस रुपये लिखा है तो मैं यहाँ एक सौ इक्कीस रुपये जिसे लिखना है वो यहाँ पे लिख दूंगा एक सौ इक्कीस रुपये। अब आपका जो प्रोसेस थी वो ये थी कि आपको ये लिखना है एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे। तो यहाँ लिखा एक रुपये, यहाँ लिखा पचास पैसे और यहाँ लिखा पच्चीस पैसे, ठीक है। अब देखिएगा इनका जो अनुपात है वो लिखना है, पर एक रुपये को मैं क्या करूँगा, ये पचास पैसे हैं तो इसको सौ में कन्वर्ट करूँगा, आप जो करते आ रहे हैं वही करेंगे। अब एक सौ इक्कीस रुपये थे तो मैंने इसको भी पैसे में कन्वर्ट कर लिया, तो सौ का इंटू कर दिया तो आपका बारह हज़ार सौ ये पैसे आ गए, ठीक है। अब इनका जो अनुपात है उसका इंटू करेंगे, यहाँ अनुपात एक, यहाँ दो और यहाँ तीन लिखेंगे। अब इनका क्या करना था आप सभी को बताएं, इनका इंटू करना था तो यहाँ पे आ जाएगा आपका सौ एकम सौ, है ना, पचास का डबल दो, पचास का डबल सौ और पच्चीस का पिचहत्तर। <clears throat> तो आप देखेंगे कि सौ दो सौ पिचहत्तर, तो यहाँ आ जाएगा टू सेवेंटी फाइव। इंटू क्या करना है, इंटू आप एक रेशो बराबर निकाल लेंगे पहले और फिर सबका वन टू थ्री में कर देंगे, है ना। तो एक रेशो बराबर निकालने के लिए पच्चीस से कटेगा क्या ये, तो एक काम करो, काई से करोगे तो पच्चीस से कर लो, एक काम करो पच्चीस से करोगे तो पच्चीस से कम पच्चीस है ना, दो बचा, पच्चीस से कम पच्चीस, ठीक है। और इस इस सौ को काट लो, एक सौ इक्कीस गुणित सौ लिख सकता हूँ इसको मैं, तो मैं क्या कर रहा हूँ एक सौ इक्कीस रहने देता हूँ और इस पच्चीस से ये काटा अभी और ये पच्चीस से काटा, पच्चीस चौक सौ, है ना। अब एक रेशो बराबर कितना है तो ग्यारह से ये एक सौ इक्कीस कितनी बार में कटेगा तो ग्यारह बार में, और एक रेशो बराबर ग्यारह चौक चौवालीस आएगा। तो आप इसको काट के देख लेंगे तो फोर्टी फोर एक रेशो बराबर आ जाएगा। तो अब एक रेशो बराबर फोर्टी फोर आया तो आपका इसका इंटू में होगा तो फोर्टी फोर और डब दूसरा हो जाएगा एटी एट और तीसरा कितना हो जाएगा, इसमें ही फोर्टी फोर जोड़ देंगे, आठ चार बारह का दो हासिल लगा एक, आठ चार बारह और एक तेरह, तो एक सौ बत्तीस। यानी कि तीनों प्रकार के जो सिक्के हैं वो चौवालीस, अट्ठासी और एक सौ बत्तीस है। यानी कि एक रुपए के सिक्के हैं आपके चौवालीस, आपके पचास पैसे के सिक्के हैं आपके अट्ठासी और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं आपके एक सौ बत्तीस। तो कहाँ दिख रहे हैं ऑप्शन में देख लीजिएगा, ये ऑप्शन नंबर डी देख लीजिएगा ज़रा, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा कि एक रुपए के तो आपके चौवालीस हैं, पचास पैसे के आपके अट्ठासी सिक्के हैं और पच्चीस पैसे के आपके एक सौ बत्तीस है। तो वो अलग अलग भी पूछता तो आप लोग बता देते, बड़ा आसान है, है ना, इस प्रकार से। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका सिक्सटी नाइन लिखा हुआ है कि एक थैली में, अब तो आपको आदत हो गई होगी, मुझे लगता है कि अब आपको करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, जहां तक मुझे पता है। फिलहाल भी दिक्कत आ रही है तो अभी और क्वेश्चन है, टेंशन मत लीजिएगा, अब टाइप थोड़ी चेंज होगी, है ना। चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं ज़रा। लिखा हुआ है कि एक थैली में पच्चीस पैसे दस पैसे और पाँच पैसे के सिक्के एक दो तीन के अनुपात में है। अगर कुल मान अगर तीस रुपये है तो पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या क्या है। चलिए, अगर ऐसे क्वेश्चन आपने पहले किए हुए हैं और आते हैं अच्छी बात है, और अगर पहली बार सीख रहे हैं और आ गए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। ये आपकी फीस है, है ना, ये आप लोगों की फीस है कि शेयर करना है आपको, है ना, इतनी फीस में ये काम हो रहा है आपका। चलो ठीक है, अब ये काम ये है कि एक थैली में ये आपके तीस रुपये है, तो मैंने यहाँ लिखे, जो पहली स्टेप थी मेरी, तीस रुपये यहाँ लिखे और पैसे में कन्वर्ट कर लिया, क्योंकि सारे पैसे में है इसलिए यहाँ पे कर दिए दो जीरो और पैसे में बनाने के लिए, ठीक है। और यहाँ लिखा पच्चीस पैसे, कितने, दस पैसे और पाँच पैसे, तो सारे पैसे में है और इनका जो अनुपात है वो वन टू थ्री है, तो अनुपात आप लिख देंगे, अनुपात कितना है वन, तो इसका है वन, इसका है टू और इसका है थ्री, तो ये अनुपात आप लोगों ने लिखा। तो पच्चीस एकम तो पच्चीस, दस दूना बीस, पाँच तिया पंद्रह, तो सभी को आपने जोड़ा तो कितना, पच्चीस बीस पैंतालीस, पैंतालीस पंद्रह साठ, यही हो रहा है। तो नीचे लिख देंगे साठ को और इंटू क्या करेंगे, पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या, तो पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है, ये दिख रही है तीन, तो यहाँ ऊपर इंटू कर देंगे तीन का। तो आप आसानी से कर सकते हैं, एक जीरो से काटा एक जीरो, छः से किया तो छः पंजे तीस और एक जीरो और, और पचास तिया कितना हो जाएगा डेढ़ सौ, यानी कि आपके द पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है, तो डेढ़ सौ आपके सिक्के हैं। कितने, पाँच पैसे के कितने सिक्के हैं, डेढ़ सौ, यानी कि वन फिफ्टी सिक्के हो जाएंगे। चलिए इसी बात इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, question number seventy. Question number seventy देखिएगा, इसके ऑप्शन ये है तीन सौ चालीस, साठ, अस्सी और सत्तर, तीन सौ चालीस, साठ, एक सौ अस्सी और सत्तर, देखिएगा, है ना। चलिए आप कर लीजिएगा। पहले लिखा है एक थैली में एक रुपये पचास पैसे और दस पैसे के सिक्के तीन, चार और दस के अनुपात में है। यदि इनका कुल मूल्य एक सौ दो रुपये हो तो दस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी। चलिए बताइएगा कि दस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी। चलिए हम करने की कोशिश करते हैं, जो हम करते आ रहे हैं वही करेंगे। तो एक सौ दो रुपये है तो यहाँ लिख दूंगा एक सौ दो रुपये, है ना, और पैसे में दिख रहे हैं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको दो जीरो और लगानी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते थे, उसके हम बाद हम एक रुपये पचास पैसे और दस पैसे लिखते थे, पर एक रुपये को हम सौ पैसे करते थे, याद हो तो, है ना। अगर दो पैसे में है तो इसको भी बराबर पैसे में कर देंगे। अब इनका जो अनुपात है उसको हम नीचे लिखते थे, यहाँ लिखेंगे तीन, यहाँ लिखेंगे चार और यहाँ इसका अनुपात दस है तो दस लिख देंगे। सभी का क्या कर रहे थे हम, आपको पता है इंटू कर रहे थे, तो इंटू करेंगे तो सौ तिया कितना हो जाएगा तीन सौ, पाँच चौक बीस यानी कि दो सौ और दस इंटू सौ यानी कि सौ हो जाएगा, ठीक है। तो तीन सौ, दो सौ, पाँच सौ और आपका है छः सौ, तो यहाँ आ जाएगा आपका <clears throat> छह सौ, ठीक है। अब इंटू क्या कर देंगे, आपसे क्या पूछा है कि 10 पैसे के सिक्कों की संख्या, तो 10 पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी थी, 10 थी, है ना। ये यहाँ पर रेशियो यहाँ से उठाएंगे, रेशियो यहाँ से उठाना, ये मत उठा लेना, ये उठाना है ना, रेशियो ये है आपका, ठीक है। तो अब आपका दो जीरो से कटा, दो जीरो बड़ा आसान है, छः से कट जाएगा ये 102, कैसे कटेगा, तो छः का पहाड़ा छः कम छः है ना, कितना बचा होगा चार, तो छः सातों बयालीस, तो आपका सत्रह गुणित दस यानी कि एक सौ सत्तर हो जाएगा। तो कौन से ऑप्शन में दिख रहा है आपको, तो एक सौ सत्तर दिख रहा है आपको, ऑप्शन नंबर डी में आपका राइट आंसर हो जाएगा कि आपके दस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है, तो एक सौ सत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका इकहत्तर की ओर। देखिएगा, रुपए 130 की राशि में 50 पैसे, 10 पैसे और 5 पैसे के समान सिक्के हैं। अब समान सिक्के हैं तो आप लोग समझ जाओ कि अभी हमने समान सिक्के थे तो रेशियो क्या लिखा था हम लोगों ने, अभी एक ऊपर क्वेश्चन आया था उसमें समान सिक्के था तो हमने रेशियो क्या लिखा था वन वन वन, तो इसमें रेशियो नहीं दिया है तो आपको उसकी जगह क्या लिख देना है वन वन। तो प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या कितनी होगी, चलिए आप बताइएगा, प्रत्येक प्रकार के यानी कि एक टाइप के सिक्के कितने होंगे, है ना। चलो ठीक है, अब करने की कोशिश करते हैं। जो अपना बेसिक मेथड था वो ये था कि हम रुपए को यहाँ लिख रहे थे साइड में इस जगह पे 130 यहाँ लिखा और पैसे में है इसलिए मैंने ईमानदारी से ये दो जीरो साथ ही साथ में लगा दी, ठीक है। अब 50 पैसे, 10 पैसे और 5 पैसे, तो यहाँ लिखते हैं 50 पैसे, फिर यहाँ लिखेंगे 10 पैसे और फिर यहाँ लिखेंगे 5 पैसे। इनके समान सिक्के हैं इसलिए आप वन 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 का इंटू नहीं भी करो तो भी चलेगा, पर आपकी वो क्या है कि मन नहीं मानता, दिल है कि मानता नहीं, है ना, तो वो वाला करना पड़ रहा है, इसलिए दिल नहीं मानता, इसलिए इंटू वन करके भी हम यहाँ करते हैं पचास एकम पचास, दस एकम दस और पाँच एकम, क्योंकि एग्जाम में क्या होता है कि जैसे वहाँ एग्जाम में पाँच इंटू तीन आ गया तो सबको पता है कि पंद्रह है, तो भी आप यूँ करेंगे पाँच या पंद्रह, अच्छा पंद्रह ही है, दो बार सोच के लिखेंगे क्योंकि एग्जाम है वो, क्योंकि वो बार बार तो हो नहीं रही, बाकी यहाँ गलती कर लो वहाँ गलती नहीं करना है। तो आपका कितना हो जाएगा पचास दस साठ, साठ और पाँच पैंसठ, तो यहाँ लिख देंगे पैंसठ। और इंटू क्या करना है, तो आपको एक टाइप के बताना है कि एक टाइप के सिक्के कितने, तो सब वन वन प्राइप है तो यहाँ वन का इंटू हो जाएगा। अब पैंसठ और एक सौ तीस में एक नाता है, आप लोगों को पता हो, तो ये बंधन तो प्यार का बंधन है, पैंसठ का डबल कितना हो जाएगा एक सौ तीस, तो ये डबल है इसलिए यहाँ दो लिख देंगे और ये दो जीरो बच रही है यानी कि दो सौ, तो हर प्रकार के दो सौ दो सौ सिक्के हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। तो इस प्रकार से क्वेश्चन को कर लेंगे, कोई तकलीफ इसमें आने वाली नहीं है, क्योंकि मैंने ये क्वेश्चन इसीलिए निकाले हैं कि आपके जैसे एम पी टेट की भी एग्जाम है तो उस एम पी टेट की एग्जाम में भी ये पैसों से संबंधित प्रश्न हैं, ये सिक्के वाले मैंने देखे थे, तो इसका अलग से मैंने उसमें चैप्टर करवा रखा, आपका जो पेड कोर्स है उसमें ये सारे क्वेश्चन करवाए हुए हैं, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन सेवेंटी टू, है ना। अब ये नोट वाली बात आ गई, ठीक है।
चलिए नोट और यहाँ पे मूल्य भी दे रखा है, उनकी संख्या समान है, कुल नोटों की संख्या कितनी है, ये आपका ऑप्शन भी है। चलिए इस क्वेश्चन का आप लोग कर लीजिए, कैसे करेंगे तो बड़ा आसान क्वेश्चन है। आसान कैसे है कि जो अपना प्रोसेस है वही फॉलो करेंगे हम। 480 यहाँ पे मूल्य है तो यहाँ 480 लिख देंगे ईमानदारी से। अब यहाँ मैंने देखा कि रुपए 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 पैसे की तो कहीं बात आई नहीं, तो अगर पैसे की बात नहीं आई तो यहाँ दो जीरो लगाऊं क्या? यहाँ पे नहीं लगाऊंगा। क्यों नहीं लगाऊंगा? क्योंकि यहाँ रुपए हैं तो मैंने यहाँ रुपए लिख दिए, यहाँ एक रुपया है ना, पाँच रुपये और आपके दस रुपये है ना, ठीक है, ये लिख दिया। उसके बाद इनकी संख्या समान है तो संख्या समान है तो इंटू करने की जरूरत ही नहीं है, पर दिल है कि मानता नहीं है ना, तो वन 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 यहाँ इंटू कर लेंगे हम लोग और यहाँ वन फाइव टेन लिख देंगे तो अपने यूँ क्या उससे अपने कलेजे में थोड़ी ठंडक रहेगी, क्या क्या हमने इनको जोड़ा भी था, है ना। तो एक पाँच छः छः दस सोलह, तो यहाँ इसके नीचे लिखेंगे सोलह। और कुल नोट पूछा है तो कुल नोट कितने हो गए, इसका एक नोट, इसका एक नोट, इसका एक नोट, तो कुल वन वन टू थ्री है ना, रेडी वन टू। वो जो बाजे वाले बोलते हैं ना, अभी तो सुना ही नहीं दे रहे होंगे बाजे, इस अभी इस टाइम पे तो बजते ही रहते हो, पर अभी सबके बाजे बजे हुए हैं, है ना, ठीक है। तो ये तीन, ठीक है। तो अब सोलह से आप करोगे सोलह तिया अड़तालीस है ना, जीरो, और तीस तिया नब्बे, यानी कि कुल मिलाकर नोटों की संख्या आपकी हो रही है नब्बे नोट हैं कुल। तो आपके नब्बे नोट हैं, तो ये देखो नब्बे नोट यानी कि ऑप्शन नंबर बी है ना। नब्बे नोट अभी होते तो वो बिंदोली नहीं होती, उसमें बिंदोली में वो उड़ा देता वो नब्बे नोट यूँ। नहीं छोटे छोटे बच्चे बीन रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे आपने देखे हो दस दस बीस बीस के नोट उड़ते हैं। चलो छोड़ो बात को, यहाँ आ जाओ अभी फिलहाल, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करो, ये भी वही वाला है आपका, दो सौ पच्चीस रुपये की राशि है, एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के रूप में है, तो इनकी संख्या आठ पाँच तीन के अनुपात में है, तो एक रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी होगी। तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, करने की कोशिश करिए। एक रुपये पचास पैसे पच्चीस पैसे के रूप में है और ये रेशो दे रखा है और ये संख्या ये यहाँ पे आपको मूल्य दे रखा है। चलिए आप लोग करिए, इसका आंसर आप लोग बताइए। चलिए हम करने की कोशिश करते हैं। देखिए दो सौ पच्चीस रुपये है तो ईमानदारी से मैंने यहाँ पे लिख दिया ये दो सौ पच्चीस आपका, ठीक है। अब यहाँ पे एक रुपये पचास पैसे पच्चीस पैसे, तो मैं यहाँ लिखता हूँ एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे, ठीक है साहब। अब इस एक रुपये को भी सौ पैसे में कर ही लो, नहीं इसको कर लिया सबको तो इसको भी कर ही दो, दो सौ पच्चीस रुपये को, ये हो गए पैसे। अब इनका जो अनुपात है वो हम लिखते हैं इसके नीचे। देखिए एक टाइप के क्वेश्चन करने का फ़ायदा आप लोगों को ये होगा कि अब ये क्वेश्चन दिमाग में बैठ चुका है, अब ऐसा क्वेश्चन आपके भगवान करे एग्जाम में आ जाए तो एक नंबर आपका पक्का यहाँ से हो जाएगा। तो ऐसी हर हम दस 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 बारह बारह टाइप हर चैप्टर में कर रहे हैं, तो आपके हर चैप्टर में हम कर रहे हैं, तो आपकी क्या होगा कि एक आध क्वेश्चन कहीं मिल गया तो आपको तकलीफ आने वाली नहीं है। चलिए फिलहाल क्वेश्चन को करते हैं। दस इंटू आठ हो जाएगा आठ सौ, पाँचों पाँचों पच्चीस यानी कि दो सौ पचास, और पच्चीस तिया पिचहत्तर यानी कि ये। अब सबको आप जोड़ते हैं तो आठ सौ और दो सौ कितना होता है, हज़ार।
और पचास पिचहत्तर कितना होता है तो एक सौ पच्चीस, तो हज़ार और एक सौ पच्चीस तो हो जाएगा ग्यारह सौ पच्चीस, है ना। अब इंटू क्या करना है, तो इंटू आपको करना है कि एक रुपए के सिक्कों की संख्या, तो एक रुपए मतलब सौ पैसे, इनके सिक्कों की संख्या कितनी, तो आठ, तो यहाँ इंटू कर देंगे आठ। <clears throat> अब यहाँ पे मैं काटने जाऊंगा तो मैंने देखा कि भैया ग्यारह सौ पच्चीस ने बाईस सौ पचास, यानी कि ग्यारह का तो डबल बाईस और ना पच्चीस का डबल पचास, तो ये बंधन तो प्यार का बंधन है, है ना। ग्यारह का डबल बाईस ना पच्चीस का डबल पचास, ये रिश्ता हम नहीं तोड़ेंगे। तो यहाँ हो जाएगा दो और एक जीरो यानी कि बीस, तो दो आठ ही कितना हो जाएगा सोलह, यानी कि एक सौ ने साठ सिक्के किसके, आपके एक रुपए के कितने सिक्के, एक सौ साठ सिक्के। बोलो आई बात समझ में आ गई साहब। अब ऐसा क्वेश्चन आएगा तो गलत करेंगे क्या? बिल्कुल नहीं करेंगे, सपने में भी नहीं करेंगे, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर की ओर। देखिएगा, अब देखिएगा इस क्वेश्चन को। हाँ नहीं अभी तो इस रुपये वाला चल रहा है, रुको रुको अभी आएगा टाइप, टेंशन मत लो, अगला टाइप आने वाला है, है ना, बहुत जल्द। आपके जो एक रुपये, वो बोल रहा है एक बॉक्स में एक सौ अस्सी रुपये शामिल है, रहने दो कोई बात नहीं। एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसों की संख्या क्रमशः दो तीन चार के अनुपात में है, तो आप बताइए कि पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी। अभी बता देंगे, जावा सिपाही करने की कोशिश करेंगे, देखना ये क्या करेंगे मुझे पता है, ये लिखेंगे एक सौ अस्सी को यहाँ, ये लिखा साहब, और ये क्या करेंगे एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे को लिखेंगे यहाँ। अब क्या करेंगे, अब एक रुपये को देखेंगे तो सौ पैसे कर देंगे, ठीक है साहब, ये पैसे कर देंगे तो इसको भी पैसे में कर देंगे, ठीक है साहब। अब क्या करोगे, अब सर रेशो का इंटू करेंगे, कर दो साहब, कितना है दो तीन चार, रेशो का इंटू करने पे कितना आया अभी करते हैं, सौ का डबल दो सौ, पचास का डबल डेढ़ सौ, पच्चीस का चार गुना सौ, तो कितना आया सबका टोटल, तो अभी जोड़ते हैं, दो सौ का सौ कितना तीन सौ, तीन सौ और एक चार सौ, और पचास और एक्स्ट्रा है तो ये चार सौ पचास। इंटू किसका करना है, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है, तीन है, तो यहाँ हो जाएगा तीन, तो एक जीरो से काटेंगे एक जीरो, तीन से करेंगे पंद्रह, और पंद्रह से करेंगे कितना आएगा, पंद्रह एकम पंद्रह, कितना बचा तीन, पंद्रह दूना तीस, यानी एक सौ बीस। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, तो इसका आंसर आ जाएगा एक सौ बीस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से सारे क्वेश्चन आपके हो जाएंगे, कोई दिक्कत आपको आने वाली नहीं है। अब हम करते हैं आगे अगला वाला क्वेश्चन, एक आध और बचा है, ज़्यादा नहीं है, फिर आपकी टाइप चेंज हो रही है, टेंशन मत लीजिएगा। चलिए इस क्वेश्चन को करिएगा फटाफट से, तुरंत आंसर लाइए अब तुरंत, बिल्कुल कोई देर नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि आपका जो टाइप है ये बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो चुका है। कैसा क्लियर? क्रिस्टल, है ना, क्रिस्टल क्लियर। चलो जब भी स्पेलिंग नहीं आती तो हम करते हैं ये ऐसे, आपने देखा वो डॉक्टर के वहाँ जाते हैं तो डॉक्टर के वहाँ ऐसे लिखा होता है, तो वो जो मेडिकल आता है वो भी लेके इसको पर्ची को बस उसके हिसाब से रेंडमली कोई भी दवा देते हैं। अपने को तो पढ़ना आ नहीं रहा है ना उस मेडिकल वाले को आ रहा है, पर वाह ठीक है चल रहा है। चलो अभी देखो आप कि एक बैग में पाँच रुपये, दो रुपये और एक रुपये के सिक्के हैं।
और इनका मूल्य इकतालीस सौ रुपये है। तो सबसे पहली जो प्रोसेस थी आप सभी को बताया कि इस इकतालीस को लेके कहाँ चलना है, यहाँ एक साइड में भैया तू यहाँ खड़ा हो जा अभी, क्यों? क्योंकि अभी सवाल करेंगे, रुक जा, ठीक है भाई ये खड़ा हो गया, इकतालीस सौ रुपये यहाँ हो गए खड़े, ठीक है। अब बोल रहा है इनके सिक्के की संख्या का अनुपात चार छः नौ है। अभी सिक्के के संख्या से अनुपात से काम है क्या? नहीं नहीं, पहले हम लिखेंगे कि कितने रुपए के नोट में क्या है। तो यहाँ देखा पाँच रुपये, दो रुपये और एक रुपये, तो पैसे में है क्या? नहीं है। तो इस इकतालीस सौ में सौ का इंटू करना है क्या? नहीं करना है, क्योंकि ये भी पैसे में होते तो करता मैं, लेकिन ये रुपए में है तो मुझे हाथ ही नहीं लगाना है। अब क्या करना है, अब अनुपात लिखना है। अनुपात कितना है? चार छः नौ, तो यहाँ लिखा चार, यहाँ लिखा छः और यहाँ लिखा नौ, है ना, बड़ा आसान है। अब पाँच से इंटू किया, पाँच चौक बीस, छः दूनी बारह और नौ एकम नौ। अब कितना आ रहा है जोड़ने पर, ईमानदारी से जोड़ेंगे तो बीस दस तीस, है ना, तीस और दस चालीस और एक इकतालीस आ रहा है, इकतालीस हो रहा है सबका जोड़ने पर। बारह नौ कितना होता है, बारह दस बाईस और इक्कीस, तो बीस और इक्कीस इकतालीस हो रहा है, यानी कि नीचे तो इकतालीस ही आ गया, तो बड़ा आसान हो गया ये तो, है ना। एक रुपए के सिक्कों की संख्या, तो एक रुपए के सिक्कों की संख्या चार है, नहीं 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 नहीं, ये तो पाँच रुपए के है, एक रुपए की तो ये यहाँ पे होती है नौ, तो यहाँ इंटू कर देंगे नौ का। अब इकतालीस से इकतालीस खत्म, तो सौ का नौ में करेंगे तो नौ सौ, तो यानी कि इसका आंसर तो आ गया आपका नौ सौ। तो बड़ा आसान था। इस प्रकार के क्वेश्चन आ जाए तो आपको बिल्कुल बिंदास कर लेना है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अब होगी आपकी टाइप चेंज, ठीक है। अब टाइप दूसरी वाली करेंगे, उसमें क्या होगा कि ये जो रुपए दिए हैं यहाँ पर, है ना, कहाँ दिए ये, इसकी जगह होगी सिक्कों की संख्या। तो एक क्वेश्चन में करवाऊंगा, है ना, उसके ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं, एक दो है क्वेश्चन मैं आपको करवा देता हूँ। अभी आगे बढ़ते हैं, चलो ये देखो साहब, अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज है भैया। कैसे चेंज है आप खुद पढ़ के करने की कोशिश करो, देखिए ईमानदारी से ये क्वेश्चन करना, देखते हैं कितने लोगों का आंसर आता है आपका। चलिए करने की कोशिश करो जरा, फटाफट से मुझे करके बताओ।
चलिए अब इसको मैं करके बता देता हूँ। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ 280 सिक्के हैं, ध्यान दीजिएगा 280 सिक्के हैं। अब यहाँ पे आपकी रुपए तो है नहीं जो यहाँ लिख दूँ, अब उस टाइप को भूल जाइए। अब क्या करिए, उस टाइप भूलिए मत, <laughs> मतलब भूलिए मत, अभी उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। अब जो मैं लिख रहा हूँ वो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर <clears throat> कि यहाँ पे आपको 280 सिक्के हैं तो 280 सिक्के लिख दो। अब यहाँ पे क्या होगा कि आपको क्या करना पड़ेगा कि एक रुपये है, है ना, 50 पैसे हैं और 25 पैसे हैं, है ना। अब एक रुपये का जो अनुपात है वो 8 है और आपका 4 है और आपका 3 है। अब यहाँ पे अनुपात चेंज होगा, क्या होगा, दिमाग में बिठा लो कि अनुपात चेंज होगा। दिमाग में बिठा लो, अनुपात चेंज होगा। कैसे होगा, अब ध्यान देना। एक रुपए में आपके एक रुपए में आठ है तो एक रुपए के आठ है तो एक के हिसाब से कितने हो गए, आठ हो गए, तो आठ का आठ ही रहेगा। अब देखिएगा कि एक रुपए में कितने होते हैं, पचास पैसे। एक रुपए की बात करूं तो एक रुपए में पचास पैसे कितने होते हैं, तो आप बोलोगे कि कितने होते हैं, दो होते हैं, दो पचास पैसे दो बार आते हैं। तो इस चार को इंटू कर दोगे आप दो से। क्यों करोगे, क्योंकि देखिए आठ में तो आपका एक ही एक, एक रुपए में एक ही बार आता है, तो ये आठ हो गया। अब पचास पैसे कितनी बार आ रहे हैं एक रुपए में, दो बार, तो चार दूनी आठ, है ना। अब पच्चीस पैसे कितनी बार आ रहे हैं एक रुपए में, तो आप देखो पच्चीस पैसे कितनी बार आ रहे हैं, चार बार, तो आपको इसमें इंटू करना पड़ेगा चार का। कितने का करना पड़ेगा, चार का, तो चार तिया बारह। अब समझने की कोशिश करना, है ना। ये कितना, इनका Ratio आठ चार तीन था, आठ चार तीन, तो आठ कम आठ, चार दूनी आठ और तीन चौक बारह, है ना, ठीक है। अब यहाँ पे देखा कि ये जो Ratio बना ये कितना हो रहा है टोटल, तो आपने देखा कि आठ और आठ सोलह, सोलह और बारह कितना, सोलह दस छब्बीस, छब्बीस दो अट्ठाईस, तो इस दो सौ अस्सी के नीचे लिख दो अट्ठाईस। कितना लिख दो, अट्ठाईस। आपसे किसकी पूछा, आपसे पूछा कि पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है, तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या ये चार मत लिख देना, ये वाला मत लिख देना, नया जो Ratio आप लोगों ने बनाया है वो लिखना। तो यहाँ आएगा आठ, तो यहाँ आप देखोगे अट्ठाईस से एक बार और दस इंटू आठ यानी कि अस्सी सिक्के हैं, यानी कि पचास पैसे के कितने सिक्के हैं, तो अस्सी सिक्के, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्या किया, एक बार और देखो कैसे, दो सौ अस्सी यहाँ लिखा, एक रुपये यहाँ लिखा, पचास पैसे पच्चीस पैसे, ठीक है। तो आठ चार तीन अनुपात, इसमें अनुपात क्या होगा, अनुपात चेंज होगा, ये दिमाग में आपको बिठा लेना है। कब होगा, जब सिक्के की बात आती है। अब एक रुपए में कितने रुपए होते हैं, एक ही रुपए होता है, पचास पैसे कितनी बार आते हैं, तो दो बार यहाँ दो का इंटू, पच्चीस पैसे कितनी बार, चार बार चार का इंटू, Ratio नया आठ, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, सबको जोड़ के नीचे। अब ये हो गया एक टाइप का क्वेश्चन, तो आपके एक टाइप के तो ऊपर हो गए रुपए वाले और ये सिक्के वाले, तो इसके क्वेश्चन और करते हैं अभी। चलो इसके आगे के क्वेश्चन हम लेते हैं ताकि हमको पता चले कि और क्वेश्चन आए तो उनको कैसे करना है। देखो ये भी पैसे वाला क्वेश्चन है, ए, मतलब सिक्के वाला क्वेश्चन है। अभी रुपए वाले हमने निपटा दिए, अब ये वाले हैं आपके। चलो करने की कोशिश करो जरा, कैसे करोगे। लिखा हुआ है कि एक बॉक्स में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, एक सौ अस्सी। कितने सिक्के हैं, एक सौ अस्सी, जिनके मूल्य का अनुपात आपका पाँच तीन एक है, तो आपके पच्चीस पैसे के सिक्के की संख्या आप लोग बताइए। देखिए अब टाइप चेंज हो गई है, अब आपके आंसर आने चाहिए, सभी का आंसर आना चाहिए। ईमानदारी से अपनी कॉपी में करो यार, है ना। भगवान आपकी एग्जाम में आएगा, आप बिल्कुल करके आओगे बिंदास और याद करोगे हाँ यार हमने कर लिया था। चलो ठीक है, अब मैं बता देता हूँ एक सौ अस्सी सिक्के हैं, अब आप 180 सिक्के को यहाँ लिख दो। मैंने क्या बोला था कि एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, तो आप क्या करोगे, रेशियो इसमें लिख दो पाँच तीन और एक। मैंने क्या बोला था, अनुपात क्या होगा, अनुपात चेंज होगा, अनुपात चेंज होगा। कब होगा, जब सिक्के दिए हों। क्या दिए हों, सिक्के, और रुपए दिए हो तो चेंज होगा क्या, आप बोलोगे नहीं होगा, है ना। चलो ठीक है, अब पाँच तीन एक आ गया तो मेरे को क्या करना है, एक रुपए में कितने आते हैं, एक ही आता है तो वन का इंटू होगा तो पाँच हो गया। अब पचास पैसे कितनी बार आते हैं, तो आप पचास पैसे का इंटू करोगे दो बार, पचास पैसे दो बार, पचास और पचास मिलके एक रुपया बनता है, तो इसको दो का इंटू करोगे तो नया तीन दूनी छः रेशो बन गया। पच्चीस पैसे आ जाए तो आप कितना इंटू करोगे, पच्चीस कितनी बार आता है, चार बार, पच्चीस चौक सौ, है ना, ऐसे करके तो इसका चार इंटू करोगे तो नया रेशो बन गया चार, तो नया रेशो बना आपका पाँच छः और चार। अब आप बोलोगे सर पचास पैसे आ रहे हैं, इसकी जगह मान लो पच्चीस पैसे की जगह बीस पैसे आ गए तो हम क्या करेंगे। अब बीस पैसे आ जाए तो बीस पैसे कितनी बार आते हैं एक रुपए में, तो बीस पंजे सौ पैसे होते हैं, तो बीस पैसे जब आए तो उसमें इंटू किसका करना, पाँच का इंटू। आप बोलोगे दस पैसे आ जाए तो दस पैसे आ जाए तो दस का इंटू करना, क्यों, क्योंकि हमको सौ पैसे पूरे करना है। देखिए पचास पैसे हैं, अगर सौ पैसे पूरे करना है तो कितना इंटू करना पड़ रहा है, दो। अब पच्चीस पैसे, अगर सौ पैसे पूरे करना है कितनी बार इंटू करना पड़ रहा है, दो। अगर दस पैसे आ जाए, सौ पैसे करना है, कितनी बार इंटू करना पड़ेगा, दस। तो आपको समझ में आ गया कि जब भी पैसे आए उनको रुपए तक ले जाना है तो इंटू करके रेशो को अनुपात चेंज होगा। कब होगा, जब सिक्के आएंगे। तो सर अब दिमाग में बैठ गया है, अब क्वेश्चन करा दो। ठीक है साहब, सुन ली मैंने मन की बात, देखो आप दिमाग भी पढ़ता हूँ मैं। चलो तो पाँच छः हो गया ग्यारह, ग्यारह और चार कितना हो गया, ग्यारह चार पंद्रह, तो इसके नीचे आ जाएगा पंद्रह। आपसे क्या पूछा, आपसे पूछा कि पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या। अब पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या आप यहाँ पे देखोगे तो नया रेशो चार था, तो यहाँ इंटू कर दोगे चार का, तो पंद्रह से आप काटोगे पंद्रह एकम पंद्रह, कितना बचा आपका, पंद्रह एकम पंद्रह बचा तीन, है ना, तो पंद्रह दूना तीस और बारह चौक अड़तालीस, तो इसका आंसर आ जाएगा अड़तालीस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो यानी कि आपके पच्चीस पैसे के सिक्के कितने हो गए, अड़तालीस हो गए। चलो समझ में आ गई बात, ठीक है साहब आ गई। आगे बढ़ो, आगे बढ़ते हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर देखिएगा ये वाला है, है ना, इठहत्तर वाला क्वेश्चन आप लोग करने की कोशिश करो। ये भी, इसमें भी आपके किसे सिक्के ही दे रखे हैं, है ना। चलो सिक्के ही दे रखे हैं, सभी करने की कोशिश करना जरा। लिखते हैं कि एक बॉक्स में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के तीन सौ इठहत्तर सिक्के। अब सिक्के हैं मतलब मेरा वही वाला टाइप है। अब दो टाइप हैं आपके, एक तो रुपए वाला है और सिक्के वाला। अभी सिक्के वाला चल रहा है, चलो करने की कोशिश करो। लिखा है इनके मूल्य का अनुपात तेरह ग्यारह सात है। हम्म ठीक है साहब। अब वो बोल रहा है कि पच्चीस पैसे के सिक्के की संख्या बताइए। बिल्कुल बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कैसे करेंगे, हमने बोला था कि भैया तीन सौ इठहत्तर सिक्के हैं तो ये यहाँ लिख दिए, है ना। अब मैं क्या बोल रहा हूँ, एक रुपये है, पचास पैसे हैं और पच्चीस पैसे हैं, इनका जो अनुपात है वो दे रखा है तेरह
ग्यारह और सात। देखिए मैंने आपको बोला था कि जब एक रुपये हो तो एक का इंटू तो पूरा हो गया, तो यहाँ तेरह इंटू वन ही होगा। मैंने बोला था कि जब सिक्के हो तो अनुपात क्या होगा, तो आप बोलोगे अनुपात चेंज होगा। ठीक है साहब, अनुपात चेंज होगा, कर देंगे। अब यहाँ पचास पैसे तो पचास पैसे में एक रुपया पूरा करने के लिए कितना इंटू करना पड़ेगा, तो आप दो का इंटू करेंगे तो तेरह एकम तेरह नया रेशो और ग्यारह का डबल बाईस, ये नया रेशो। अब पच्चीस पैसे के सिक्के हैं तो इसको सौ पैसे पूरा करना है तो कितने का इंटू करना पड़ेगा, तो पच्चीस चौक सौ होता है तो चार का गुणा, तो यहाँ सात में भी कितने का गुणा, चार का गुणा, तो सात चौक अट्ठाईस। तो अब इन सबको आप जोड़ो, कितना करोगे, तो आपने देखा कि बाईस और अट्ठाईस जोड़ता हूँ तो बीस बीस चालीस और एक पचास, पचास और तेरह करता हूँ तो आपका आता है पचास दस साठ और तिरसठ। तो इनको जोड़ लेना, तिरसठ ही आ रहा है क्या, तो तीन दो पाँच आठ पाँच तेरह तीन हासिल लगा एक, तो दो दो चार दो छः, हाँ तिरसठ ही आ रहा है, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं है, आपका तिरसठ ही आ रहा है। अब इंटू किसका करना है, तो आप बोलोगे पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या, तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या मैं देखता हूँ तो मैंने देखा कितनी है, अट्ठाईस है, तो यहाँ आपको इंटू करना है अट्ठाईस, सात मत कर दीजिएगा। इंटू किसका करना है, नए रेशो का, इंटू किसका करना है, नए रेशो का। मेरे साथ बोलोगे तो क्वेश्चन गलत नहीं होगा, अनुपात चेंज होगा और इंटू किसका करना होता है, नए रेशो का, ठीक है। अब यहाँ पे तिरसठ और अट्ठाईस, मैंने देखा कि तिरसठ और अट्ठाईस जो है वो अगर मुझे सात का पहाड़ा आता है तो मेरा काम बन जाएगा। कैसे बन जाएगा, क्योंकि सात का पहाड़ा बोलूँगा, सात एकम सात, सात चौदह, सात इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, तो चार लिखा और सात नम तिरसठ, कितना लिखा, सात नम तिरसठ। अब नौ का पहाड़ा ऊपर बोल दूंगा मैं, नौ चौक छत्तीस, यानी कि नौ चौक छत्तीस, नाइन फोर दा थर्टी सिक्स, ओके ठीक है। चलो अब थर्टी सिक्स और वन बचा तो नाइन टू ज़ा एटीन, ठीक है, और फोर्टी टू इंटू फोर तो आप कर लोगे चार दूनी आठ और चार चौक सोलह, यानी कि एक सौ अड़सठ। बोलो कहाँ दिख रहा है एक सौ अड़सठ, तो ये चलता हुआ ये आपका यहाँ पे दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए इस प्रकार से आपका ये क्वेश्चन हुआ कि सिक्के में आ जाए तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो अनुपात चेंज होगा। अनुपात चेंज कैसे होगा, इसकी भी तीन प्रोसेस है। अनुपात चेंज कैसे करना है, एक रुपए का तो जो अनुपात है एक रुपए का तो वही रखना है, पचास पैसे का आ जाए तो आपको इंटू दो करना है, पच्चीस पैसे का आ जाए इंटू चार करना है, बीस पैसे आ जाए इंटू पाँच करना है, आपके दस पैसे आ जाए इंटू दस करना है। यही आपका आएगा मैक्सिमम। ये चारों आप याद रख लीजिएगा। इससे क्या होगा, इससे नया रेशो बन जाएगा। इससे क्या होगा, नया रेशो बन जाएगा। नया रेशो क्या करना है, उसके नीचे रखना है, इस सिक्कों के नीचे। इंटू किसका करना पड़ेगा, इंटू भी नए रेशो का करना पड़ेगा। तो आपने देखा कि आपकी दो टाइप के क्वेश्चन आए, एक तो तीन सौ अस्सी सिक्के वाला और आपका एक सौ बीस रुपये वाला, यानी कि एक सौ बीस तो नहीं थे, बहुत सारे रुपए थे, है ना। तो रुपए वाला क्वेश्चन, रुपए वाले क्वेश्चन में क्या कर रहे थे हम, आपका कुछ नहीं कर रहे थे, लिख रहे थे एक रुपये पचास पैसे पच्चीस पैसे, उसको पैसे में कन्वर्ट कर रहे थे और इंटू रेशो का करके बराबर में लिख के इंटू कर रहे थे। तो दो ही टाइप आपके हो गए हैं आज के इस वीडियो में, है ना, हमने देख लिए।
तो आज आपका जो है सिक्कों पर आधारित प्रश्न आपका हो चुका है, है ना। चलिए तो आज के इस वीडियो में इतना ही, अपन मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और आज मैं आपको बता दूं कि आपको करना क्या है, आपका थोड़ी सी रणनीति मैं आपको बता दूं कि MPSI 2020 के लिए आपको करना क्या है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। आप कुछ मत करिए, बस डायरेक्ट जो आपका चैप्टर चल रहा है, जैसे सबसे पहला मैंने एवरेज चैप्टर उठाया है, तो एवरेज चैप्टर को आप यहाँ देखिए, सारे क्वेश्चन करिए। जैसे कि 110 क्वेश्चन मैंने करवाए हुए हैं उस playlist में, MPSI 2020 maths by Vinod sir में करवा रखे हैं एवरेज के, तो 110 क्वेश्चन करिए। फिर मैं मानता हूँ कि इसमें मैंने जो 11 टाइप करवाए उससे बाहर नहीं आएगा। तो आप क्या करिएगा, फिर कोई सी भी बुक उठाइए, कोई सी भी बुक में से एवरेज के क्वेश्चन आप उठाइए, बाकायदा आपसे बनेंगे, और नहीं बनते कमेंट बॉक्स में आप लिख दीजिए, मैं वही क्वेश्चन अगले वीडियो में ले आऊँगा, कोई दिक्कत नहीं। फिर उसके बाद जो Ratio Proportion चला है, चैप्टर नंबर 2 अभी चलाया है, इसके 4 पार्ट आज कंप्लीट हो चुके हैं। 4 पार्ट में अपने कम से क्वेश्चन कितने, अठहत्तर अस्सी के समथिंग क्वेश्चन हो चुके हैं। कल के वीडियो में 100 प्लस तक क्वेश्चन हम चले जाएंगे, है ना, और कल हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो 2 चैप्टर आपके अभी तक MPSI में हो चुके हैं। 2 चैप्टर यानी कि चैप्टर 1 आपका हो गया एवरेज यानी कि औसत, और चैप्टर 2 Ratio Proportion. अब इसके बाद जो चैप्टर आएगा वो आएगा आपका एज से संबंधित, वही रेशियो से संबंधित है, इसलिए वही पहले लूँगा, है ना। उस वीडियो उस चैप्टर को भी हम करेंगे। तो आपके लिए बेस्ट तैयारी हो रही है। देखिए आपका ये टाइप में भी बांट दिया था, तो 1 2 3 4 5 टाइप आपकी हो चुकी है, तो ये पांचों टाइप आपकी कवर हो चुकी है। अब कल हम कर लेंगे आय व्यय पर आधारित प्रश्न, यह भी बहुत आते हैं आपके, और विविध वाले प्रश्न भी हम कर लेंगे। तो कल की टाइप में आपके 2 टाइप के क्वेश्चन हम कर लेंगे। बहुत आसान तरीके से हम इसको करते जा रहे हैं, आपको बहुत बढ़िया तैयारी हो रही है। बस आपको इतना सा योगदान आपकी तरफ से देना है, जैसे कि आपको इतना सा कर देना है कि इस वीडियो को थोड़ा सा शेयर कर देना है अपने दोस्तों के साथ, बाकी और तो कोई आपका ये नहीं है, आप शेयर कर सकते हैं और लाइक कमेंट कर सकते हैं, ये आपका काम है। बाकी ये क्वेश्चन निकालना अलग अलग बुक से, इनको टाइप करना, इनके वीडियो बनाना, ये मेरा काम है और आपका काम ये है। तो अपन दोनों ने काम बांट लिया, आपने आपका काम बांट लिया, मैंने मेरा काम बांट लिया, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। ऐसे ही प्यार बनाए रखिए, ऐसे कमेंट करते हैं, जो लोग कमेंट करते हैं उनको तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका सिलेक्शन हो, है ना, अच्छी तैयारी करते रहो, इस समय का फ़ायदा उठाओ, जो समय आपकी आपको मिला है इसका फ़ायदा उठाओ, बुक्स वगैरह हो तो पढ़ते रहो, पॉजिटिव रहो और ईमानदारी से अपना काम करते रहो, भगवान आपको बिल्कुल सफलता देगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, ऐसे ही पढ़ते रहिएगा, धन्यवाद।